अगर आप भी face कर रहे हैं, mobile network के साथ होने वाले issues तो चिंता की बात नहीं, इस वीडियो में आपको बताऊँगा step by step कुछ simple tricks जिनके इस्तमाल से आप इस problem से बच सकते हैं, और असानी से अपने mobile network को restore कर सकते हैं, कई बार क्या होता है न कि ये mobile networks unavailable का status जो show होता है, वो mobile की settings म होई किसी glitch की वज़े से भी हो सकता है, हो सकता है आपके area में network के लिए जो tower लगा हुआ है, उसकी service के चक्कर में दिक्कत हो रही हो, या फिर आपके billing में कोई issue आया है, तो ऐसा हो रहा है, लेकिन आप खुझ से क्या चीज़े कर सकते हैं network restore करने के लिए, ये मैं आपको toggle airplane mode, सबसे पहले इसी को पकड़ते हैं हम सब, और ज्यादातर cases में काम कर भी जाता है, आपके screen के top से नीचे को swipe करना है, वहाँ airplane mode का button आपको देख जाएगा, on कर के सको off कर देना, जैसे हम phone reboot करते हैं न, ऐसे ही ये network को reboot कर देता है, second, reboot your phone, अब देखो अगर flight mode की help से network reboot कर के भी कोई फायदा नहीं मिला, तब हम क्या करते हैं, phone को restart करके देख लेते हैं, background में जो भी apps ये glitches चल रहे होते हैं, वो सब गायब हो जाते हैं, जो airplane mode से नहीं कर पाते, तब ऐसे में phone reboot करने से काम बन जाता है, third, clean your sim card, phone restart करने से भी काम नहीं बना, तो sim ejector pin उठाओ, sim tray निकालो और sim card को आराम से clean कर लो, कई बर क्या होता है, कि sim card जगा से हिल जाता है, तो बाहर निकाल के वापस से insert कर लो, और इसी बीच ये भी ध्यान दे लेना चाहिए, कि sim card का metallic surface जो होता है वो गंदा तो नहीं हो रखा, क्योंकि उस बज़ेसे भी कई बार sim card ढंक सी read नह अब ही बताया, किसी भी step से काम नहीं बना, तो software update चेक करके देखो अपने phone का, बहुत चीज़ें ठीक कर देता है, settings में जाके देखो, available है update अगर तो download करके install कर लो, also mobile network जब नहीं मिल रहे हैं, तो wifi या किसी का hotspot prefer करके download करना, self understood है, बट फिर भी लोग comments में लिख देते हैं कि network नहीं आ रहा है, तो download कैसे करें, तो मैंने बता दिया, ऐसे कर लेना, move to a different spot, कई बार होता है कि हम किसी ऐसी जगह पर होते हैं, जहां कोई heavy wall या फिर कोई thick metal sheet एक barrier का काम करती है network के लिए, और तब हम face करते है network issues, जैसे कि हमारे internet speed का slow हो जाना, और calls पर काफी खराब quality experience क परके देख लेना चाहिए, एक spot set के दूसरे spot पर जाके देखो network सही हो जाता है, तो ये थे 5 common fixes, अब बताता हूँ आपको थोड़े से advanced steps के बारे में, पहला, reset your network settings, go to settings, then general management, उसके बाद नीचे reset पर tap करो, और यहां options मिल जाते हैं आपको mobile network, Bluetooth और Wi-Fi settings को reset करने के लिए, हा लेकिन जो passwords आपने networks को save कर रखे हैं, वो गायब हो जाएंगे यहां से, तो उनका थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा आपको, second, switch mobile network operators, अब जैसे तो हमारा phone अपने आप detect करके suitable network पकड़ लेता है, लेकिन कई बार कुछ गरबर हो जाती हैं आपर glitch के चलते, तो ऐसे में settings मे जाके mobile networks, then operators, और यहां आपको select automatically का option देखने को मिल जाएगा, तो ऐसे में अगर automatic selection on हो रखा है, तो switch to manual, और manual है, तो switch to automatic, थोड़ा सा इधर का अधर करके देख लेते, तो काम हो जाता कई बार, तीसरा, change network types, यह issue वो लोग face कर रहे हैं, जो 5G use करते हैं, क्योंकि अभी भी इंडिया में ना काफी जगा 5G network मिलता नहीं हमको असानी से, ऐसे में अगर आपके phone में preferred network type 5G only है, तब ऐसे में आप उसे switch करके 4G या automatic पर set कर सकते हैं, automatic set करने से जो best network मिलेगा उस एरिया के साब से phone उसे अपने आप catch कर लेगा, फोड, factory reset, यह तब करना है जब कोई भी step successful नहीं हुआ है phone के network को improve करने में, बस एक सरदर्दी होती है, इसमें वो यह कि आपको यहां stored data से हाथ दोना पड़ता है, उसका backup लेने का headache है वो अलग, लेकिन जब कुछ काम नहीं कर रहा, तो phone में कुछ reversible issues आ जाते हैं, वो सिर्फ factory reset से ही ठीक होते हैं, लेकिन अगर यह क करना आपके लिए ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, तो इसको skip करके आप अगले step को भी देख सकते हो, understandable है यार क्योंकि कितना ही backup ले लो, factory reset के बाद सारा data इधर का उदर हो ही जाता है, फिफ, contact your service provider, सब तिगड़म लगा के देख ली, नहीं बन रहा है कोई भी काम, तब या तो आपका sim card खराब हो चुका है, या फिर आपका sim card slot खराब हो चुका है, nearest concern store पर जाके अपना issue resolve करवा लेना चाहिए, ऐसे में, लेकिन ध्यान रखना ये last में करना है आपको, उससे पहले कुछ solutions खुद भी डून लेने चाहिए हैं, क्यों क्या होता है ना कि इससे समय और पैसा दोनों बचता है, अब ये जितने भी steps ये tricks आपको बताई है, मैंने mobile network issues को resolve करने के लिए, I hope वो मैं आपको सब अच्छे से समझा पाया हूँ, बागी और ऐसे कौन से issues हैं, जिनके simple solutions आप मुझसे जानना चाहते हो, मुझे नीचे please comment section में जरूर पूछना, और य subscribe कर लेना